हेलो दोस्तों, 7k Kitchen में आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ बहुत ही झटपट से बनने वाला बहुत ही इजी सा पनीर की रेसिपी और बहुत ही टेस्टी बनती है। तो हमने करना क्या है, सबसे पहले तो हमने यहाँ पे 200 ग्राम पनीर ले लिया है। तो 200 ग्राम पनीर को क्यूब्स की शेप में काट लेंगे। आप चाहें तो ट्रायंगल भी काट सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगे वैसा काट लीजिए। तो ये मलाई पनीर होता है दोस्तों, बहुत ही टेस्टी बनता है। और झटपट से अगर आपके पास बिल्कुल भी दिमाग में ये नहीं चल रहा ना कि बनाएँ क्या और कैसे बनाएँ, तो ये सिंपल सा पनीर एक बार आप बना लेंगे ना तो बहुत ही टेस्टी बनता है, टमाटर प्याज वाला। और ये हमारे घर में तो बहुत ही फेवरेट लगता है। और तो इस तरह से कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद यहाँ पे मैंने ले लिया है प्याज, टमाटर और हरी मिर्च। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले हमने यहाँ पे लिया है सरसों का तेल और मैंने बनाया है सरसों के तेल में से। और सरसों के तेल को दोस्तों हमेशा पहले गर्म होने दीजिएगा, फिर ठंडा करिएगा रूम टेम्परेचर पे, फिर इसके अंदर जीरा डालिएगा और साथ ही में यहाँ पे कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च डालकर इसे अच्छे से भून लेंगे। तो इस तरह से अच्छे से भून लेना है इसमें कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च डालकर। तो ये टमाटर दोस्तों, ये पनीर की रेसिपी दोस्तों इतनी इजी है ना कि आप घर में आप बहुत इजी तरीके से बना सकते हैं। और बैचलर अगर आप रह रहे हैं तो आप बैचलर में भी बना सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही इजी तरीके से बनती है। और मेरा मोटिव रहता है कि आपको बहुत ही सिंपल और घर के मसालों से ही आपको बनाना सिखाऊं, ताकि आपको भी कोई भी दिक्कत ना आए। तो इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे फ्राई करने के बाद अब मैं डालूँगा इसमें कुछ मसाले, जिसमें डालूँगा मैं लाल मिर्च पाउडर, स्वाद के अनुसार डालिएगा क्योंकि हरी भी डाली है हमने। तो यहाँ पे मैं लूँगा स्वाद अनुसार नमक और धनिया पाउडर डालूँगा इसके अंदर। तो यहाँ पे मैंने लिया है धनिया पाउडर और साथ ही में लिया है थोड़ा सा अमचूर पाउडर। इसके अंदर हल्दी बिल्कुल भी नहीं डलती दोस्तों, ये हल्दी के बगैर बनता है, तो आप अगर डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, वरना हल्दी आप बिल्कुल भी मत डालिएगा। तो चलिए इसे अच्छे से फ्राई होने देंगे और अच्छे से भून लेंगे। भूनना बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों। तो बस इसको भूनने के बाद इसमें कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। यहाँ पे मैंने हल्का सा पानी डाला है ताकि हमारे मसाले जो है ना वो जले नहीं। मसाले जलने का डर होता है क्योंकि हाई फ्लेम पे हम इसे भून भी रहे हैं और मसाले भी डाले हैं, तो जले नहीं मसाले, तो इसलिए हम थोड़ा सा पानी ज़रूर डाल देंगे इसमें। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है इसके अंदर पानी, और पानी डालने के बाद इसे अच्छे से भून लेंगे। और भूनने के बाद अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। तो यहाँ पे हम टमाटर डालेंगे। तो टमाटर को भी दोस्तों अच्छे से पकाएँगे। पकाना बहुत ज़रूरी है, कच्चापन बिल्कुल भी ना हो सब्जी के अंदर, तो इसलिए भूनना और पकाना बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे हम अच्छे से ढककर पकाना चाहें तो आप ढककर पका लीजिए, नहीं तो आप हाई फ्लेम पे पकाना चाहें तो इसे हाई पे भी पका सकते हैं। तो बस इसको पकाने के बाद इसके अंदर हम कटा हुआ पनीर डालेंगे और ये बहुत ही ईजी तरीके से, झटपट तरीके से बनकर तैयार हो जाती है दोस्तों। आप तीन की जगह चार रोटी आप इसके साथ खा लेंगे, ये मेरा चैलेंज है, मेरा वादा है। तो चलिए इस तरह से अच्छे से भून लेंगे।
बस जो काम होता है ना दोस्तों, ये भूनने का ही होता है जो टाइम लगता है। अगर आप भूनेंगे नहीं ना तो कच्चा स्वाद आएगा, कच्चा पन्ना आएगा इसके अंदर। तो ये गलती आप बिल्कुल भी मत करिए कि आप इसे भूने नहीं। तो यहाँ भून के तैयार हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे पनीर। पनीर डालने के बाद इसमें दो मिनट तक इसको अच्छे से अलट पलट कर फ्राई करेंगे मसाले के साथ। तो बस इतना ही काम होएगा दोस्तों, बनकर तैयार हो जाती है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी से पनीर की रेसिपी, जीरे पनीर की रेसिपी। और ये एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आप बैचलर रह रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही ईजी रेसिपी लाया हूँ मैं आज। तो लीजिए बनकर तैयार हो गया बहुत ही टेस्टी सी, बहुत ही यम्मी सी पनीर की रेसिपी। और इस तरह की पनीर की रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि मैं आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लाता रहूँ और हल्की हल्की वीडियो लाता रहूँ, ताकि आप घर में कम मसालों में, कम बजट में बना सकें उसको। तो यहाँ मैंने ढक के रख दी है पाँच से सात मिनट। तो पाँच से सात मिनट ढकने के बाद ये बनकर तैयार हो जाती है। तो ये लीजिए। तो जब आप इसे ढकेंगे ना तो आप गैस का फ्लेम लो कर दीजिएगा, बिल्कुल लो, मीडियम भी नहीं, बिल्कुल लो कर दीजिएगा। और दो से तीन मिनट तक इसे फ्राई करेंगे, बस उसके बाद ये बनकर तैयार हो जाता है। तो ये लीजिए बनकर तैयार है, बहुत ही टेस्टी सा, यमी सा पनीर का एक ऐसा टेस्टी नाश्ता जो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है ये पनीर की सब्ज़ी। तो लीजिए बनकर तैयार हो गई है, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी सी। तो आप एक बार घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरी वीडियो पसंद आती हो तो दोस्तों लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपका सपोर्ट ही मेरे को आगे तक लेके जाएगा। तो मिलते हैं।